गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी जल्दी जल्दी जुड़ जाइए। आज हम लोग करेंगे साइंस सब्जेक्ट का सब्जेक्टिव प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो जल्दी से जुड़ जाए। यदि आप सभी जुड़ गए हो तो एक बार जल्दी से कमेंट में यस लिख दो आप सभी जल्दी से। हाँ हाँ जल्दी से करो। चलो ठीक है, आप सभी जुड़ गए हैं। चलिए कमेंट में एक बार और यस कीजिए आप सभी फास्ट। तो चलिए हम आप लोग क्वेश्चन को शुरू करते हैं। क्वेश्चन देखिए हमारा बहुत भिबिया है। यह पहला क्वेश्चन है, धातु किसे कहते हैं? धातु किसे कहते हैं? तो इसका आंसर देखिए, जो ऊष्मा तथा विद्युत का चालन करती है उसे धातु कहते हैं। देखिए बहुत भिबिया है, आपको तुरंत याद हो जाएगा। जो ऊष्मा तथा विद्युत का चालन करती है उसी को हम लोग धातु कहेंगे। इस प्रकार से याद रखिएगा, जो ऊष्मा जो ऊष्मा तथा विद्युत का चालन करती है उसे अधातु कहते हैं। चलिए अब हम लोग देखेंगे दो नंबर सवाल को। पहले आप सभी जल्दी से कमेंट कीजिए, क्या आप सभी को समझ में आ गया पहला क्वेश्चन? चलिए चलिए आप सभी सही बता रहे। चलिए हम दो नंबर सवाल को देखते हैं। हमारा दो नंबर सवाल देखिए, ये भी बहुत भिबिया है। यह अधातु, देखिए सवाल है, अधातु किसे कहते हैं? अधातु किसे कहते हैं? देखिए उसी का उल्टा होगा, जो ऊष्मा एवं विद्युत का चालन नहीं करती है उसे अधातु कहते हैं। लिखा गया है कुछ गलत, उसे अधातु कहते हैं। इस प्रकार से ये भी नहीं होना चाहिए था और यहाँ पर हो जाते हैं, अधातु कहते हैं, इस प्रकार से लिखा हुआ। ठीक है, आप सभी देख लीजिए, सुन ही लीजिए, याद हो जाएगा। जो ऊष्मा एवं विद्युत का चालन नहीं करती है उसे हम लोग कहेंगे अधातु। चलिए आप सभी को समझ में आया होगा। अब हम लोग करेंगे थ्री नंबर सवाल को। तो आप सभी जल्दी से वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर शेयर कीजिए वीडियो को, ताकि वो भी लाइव क्लास में आकर पढ़ सके। चलिए हम लोग करेंगे तीन नंबर सवाल को। सवाल है, कोशिका किसे कहते हैं? कोशिका किसे कहते हैं? बहुत भिबिया क्वेश्चन है, सुनिए इसको ध्यान से और याद ही कर लीजिए। जीव जीव शरीर की रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को कोशिका कहते हैं। आपको ध्यान रखना है कोशिका किसे कहते हैं। तो हमारा राइट आंसर होगा जीव शरीर की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को कोशिका कहते हैं। क्या आप सभी को क्वेश्चन समझ में आ रहा है? जल्दी जल्दी आप सभी कमेंट कीजिए, क्या समझ में आ रहा है? तो चलिए आप सभी को समझ में आ रहा होगा। हम लोग करेंगे अब चार नंबर सवाल को। हमारा चार नंबर सवाल बहुत भिबिया है, इसको भी ध्यान से देखिए।
ध्यान से देखिए, सवाल जो है बहुकोशिकीय जीव क्या है? बहुकोशिकीय जीव क्या है? तो इसका राइट आंसर देखेंगे, जिसमें बहुत कोशिका पाई जाती है उसे बहुकोशिकीय जीव कहते हैं। आपको ध्यान रखना है, कोशिका इस प्रकार से होता है, तो जिसमें बहुत सारा इस प्रकार से कोशिका मिलेगा उसी को हम लोग कहेंगे बहुकोशिकीय। आप सभी चित्र में भी देख सकते हो, इसमें देखो बहुत सारा कोशिका है, तो उसी को हम लोग कहेंगे बहुकोशिकीय। ठीक है, आप सभी को याद हो गया होगा। क्या याद हो गया तो आप सभी जल्दी से कमेंट कीजिए और एक बार हम फिर से आंसर इसका दे देते हैं। जिसमें बहुत कोशिका पाई जाती है उसे बहुकोशिकीय जीव कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए समझिए तो कोशिका में जो है ना वो किस क्या क्या मिलता है, आप सभी ध्यान से देखिए। कोशिका में कवक पाया जाता है, पादप तथा विकसित जंतु आदि पाया जाता है। एग्जाम्पल के लिए आपको बताए हैं। तो चलिए अब हम लोग करेंगे पाँच नंबर सवाल को। हमारा पाँच नंबर सवाल इस प्रकार से है। सवाल है, कोशिका की खोज किसने किया था? बहुत दिव्या क्वेश्चन है, इसको आप सभी अभी ही याद कर लो। यह क्वेश्चन बहुत दिव्या है। क्वेश्चन सुनिए, कोशिका की खोज किसने किया था? तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा, सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हुक नामक अंग्रेज वैज्ञानिक ने माइक्रोस्कोप का निर्माण किया था। उन्होंने माइक्रोस्कोप की सहायता से ही कोशिका की खोज की थी। देखिए ये क्वेश्चन बहुत दिव्या है, हर एक सर पूछता है, ध्यान से रखिएगा। आपको पूछेगा सब ऑब्जेक्टिव में भी कोशिका की खोज कब हुई थी, तो आपको टिक मारना है उन्नीस सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। और इस प्रकार से भी ऑब्जेक्टिव में पूछेगा किसने कोशिका की खोज किया था, तो आपको याद रखना है रॉबर्ट हुक ने। तो इसमें दो दो ऑब्जेक्टिव में भी पूछ देता है, तो आपको सब्जेक्टिव भी याद रखना है। सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हुक नामक अंग्रेज वैज्ञानिक ने माइक्रोस्कोप का निर्माण किया था। उन्होंने माइक्रोस्कोप की सहायता से ही कोशिका की खोज की थी। देखिए रॉबर्ट हुक जो है वो सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में एक माइक्रोस्कोप मशीन बनाया था, यंत्र, और उन्होंने उसी की सहायता से क्या किया था, कोशिका की खोज किया था। तो चलिए अब हम लोग करते हैं छठा नंबर सवाल को। छठा नंबर सवाल हमारा इस प्रकार से है, बहुत छोटा सवाल है लेकिन दो नंबर में ये सभी सवाल पूछता है, आपको ध्यान रखना है। या जितना भी सवाल है ना, यह सभी दो नंबर सवाल है जो कि आपको निश्चित रहता है पूछ देगा। तो आप सभी इसको ध्यान से देखिए और याद कर लीजिए। नहीं होगा तो आप सभी एक कलम कॉपी निकालिए और उस पर सभी का राइट आंसर लिख लीजिए। अब छठा क्वेश्चन देखिए, उत्तक किसे कहते हैं? उत्तक किसे कहते हैं? तो देखिए बहुत आसानी से हम याद करेंगे, समान उत्पत्ति तथा समान कार्यों को संपादित करने वाली कोशिका के समूह को उत्तक कहते हैं। आपको ध्यान रखना है, समान समान उत्पत्ति, यानी कि मान लीजिए इस प्रकार से समान उत्पत्ति हुआ किसी चीज़ का और समान कार्य भी कर रहा है, जितना आप मान लीजिए अभी खाना खाए हो उतना ही उसके बदले आप कार्य कर रहे हो, तो उसी को हम लोग संपादित कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहते हैं। इस प्रकार से आपको याद रखना है। तो चलिए अब हम लोग सातवां नंबर सवाल को देखते हैं। सातवां नंबर सवाल भी हमारा इसी प्रकार से है। सवाल है, दो ऐसे कोशिकाओं के नाम लिखिए जिनके अंदर उनका अपना अनुवांशिक पदार्थ होता है। तो देखिए आसानी से इसको याद रखिएगा, आपको पूछता है दो ऐसे कोशिकाओं के नाम लिखिए जिनके अंदर उनका अपना अनुवांशिक पदार्थ होता है। तो देखिए क्या क्या आपको याद रखना है। पहले तो याद रखना है आपको माइटो माइटोकॉन्ड्रिया और लवक, ये जो है दोनों में पाया जाता है अपना अनुवांशिक पदार्थ माइटोकॉन्ड्रिया और लवक में। तो इस प्रकार से आप उतना नहीं ध्यान रखोगे तो आपको सिर्फ माइटो माइटोकॉन्ड्रिया याद रखना है और लवक। तो इसका अब आप यदि पूरा लिख दोगे तो आपको दो में दो नंबर मिलेगा, या इस दोनों को लिखोगे तो आपको एक ही नंबर मिलेगा। तो आप दोनों को इस प्रकार से ही लिख दीजिएगा। माइटोकॉन्ड्रिया और लवक ऐसे कोशिकांग के नाम है जिनके अंदर अपना अनुवांशिक पदार्थ पाया जा होता है। इस प्रकार से लिख दोगे तो आपको दो नंबर मिलेगा। तो चलिए अब हम लोग करेंगे आठ नंबर सवाल को। हमारा आठ नंबर सवाल इस प्रकार से है, कौन सा कोशिकांग कोशिका का पावर हाउस पावर हाउस कहा जाता है? आपको याद रखना है क्वेश्चन, कौन सा कोशिकांग कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है? तो देखिए इसका आंसर जो होगा माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। आपको अभी मैंने कहा था आपको माइटोकॉन्ड्रिया और लवक आपको हमेशा ध्यान रखना है, क्योंकि इस पर से आपको दो नंबर सवाल और एक नंबर में भी पूछता है। तो इस प्रकार से याद रखिएगा कौन सा कोशिकांग कोशिकांग को इस प्रकार से कौन सा कोशिकांग कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। तो आपको याद रखना है माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। तो चलिए आप सभी को क्या क्वेश्चन समझ में आ रहा है तो आप सभी कमेंट में यस यस जल्दी से कीजिए। क्या सच में आप सभी को समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? तो आप सभी नहीं में कमेंट कीजिए और जिनको आ रहा है समझ में वो यस में कमेंट कीजिए। चलिए आप सभी को समझ में आ रहा है, बहुत अच्छे। तो चलिए हम लोग देखते हैं नंबर सवाल को। परासरण क्या है? परासरण क्या है? तो इसका राइट आंसर देखते हैं। पदार्थों के उच्च सांद्रण से निम्न सांद्रण की ओर किसी प्लाज्मा झिल्ली से होकर जाना परासरण कहलाता है। इस प्रकार से आपको याद रखना है परासरण किसे कहते हैं या परासरण क्या है। तो आपको याद रखना है पदार्थ के उच्च सांद्रण से निम्न सांद्रण की ओर किसी प्लाज्मा झिल्ली से होकर जाना ही परासरण कहलाता है। तो चलिए अब हम लोग करेंगे दस नंबर सवाल को।
आज हम लोग कुछ ही सवाल को करेंगे क्योंकि आज आज पहली बार हुआ है सब्जेक्टिव का क्लास, तो कुछ ही बच्चे जुड़े हैं। जिस प्रकार से जुड़ने लगेंगे सभी उसी प्रकार से हम लोग क्लास को थोड़ा बड़ा करेंगे। तो देखिए इसमें हम आज ग्यारह गो क्वेश्चन ही देखेंगे। तो देखिए दसवां नंबर सवाल, यह क्वेश्चन बहुत बिबिया है। रक्त क्या है, रक्त क्या है तथा यह कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए आंसर जो होगा, रक्त एक तरल संयोजी ऊतक होता है। आपको ध्यान रखना है, रक्त आपको पूछ देगा ऑब्जेक्टिव में तरल संयोजी ऊतक क्या है, तो आपको याद रखना है रक्त। इस प्रकार से आपको एक नंबर सवाल में पूछेगा, इस प्रकार से पूछेगा तरल संयोजी ऊतक किसे कहते हैं, तो आपको याद रखना है रक्त। चलिए इसमें आपका एक नंबर का सवाल भी आ गया, मिल गया ऑब्जेक्टिव का भी, और हम सब्जेक्टिव का इसका आंसर देखते हैं। रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है जो प्लाज्मा और रक्त कोशिकाओं में कोशिकाओं से मिलने से बना होता है। आपको इस प्रकार से याद रखना है। इसको थोड़ा हम ऊपर कर देते हैं, दिखने रहा है। देखिए सवाल है, रक्त कोशिका रक्त क्या है तथा यह कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए याद रखना है आपको, रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है जो प्लाज्मा और रक्त कोशिकाओं से मिलने से बना होता है। तो इस प्रकार से हो गया। तो आपको इसमें हमको यह भी बताना है रक्त कितने प्रकार के होते हैं। तो रक्त में तीन प्रकार की, पहले इसका हम कलर चेंज कर लेते हैं, हम कलर पहले चेंज करेंगे इसका, रुक जाइए थोड़ा रेड कर लेते हैं। हाँ लेट रेड इस प्रकार से हमारा हो गया। अब हम लोग देखते हैं रक्त में तीन प्रकार की रक्त कोशिकाएं पाई जाती है। आपको याद रखना है रक्त में तीन प्रकार की रक्त कोशिकाएं पाई जाती है। तो कौन-कौन पाई जाती है वो हम देख लेते हैं। इस प्रकार से है, पहला जो हमारा है, इसको थोड़ा जूमिंग कर देते हैं ताकि देखने में दिक्कत ना हो। देखिए इस प्रकार पहला जो हमारा है लाल रक्त, इसको हम लोग आरबीसी द्वारा ही, आरबीसी द्वारा से प्रयुक्त करते हैं। तो आपको याद रखना है लाल रक्त। दूसरा में श्वेत रक्त, इसको U B C U B C से हम प्रयुक्त करते हैं। और सी जो है थ्रोम्बोसाइट, थ्रोम्बोसाइट इस प्रकार से आपको याद रखना है। तो चलिए आज का हम लोग लास्ट सवाल देखेंगे। लास्ट सवाल भी बहुत ही वीवीआई है, जो कि दो नंबर के सवाल में फिक्स रहता है, पूछ देगा। थोड़ा हम इसका कलर चेंज कर लेते हैं, कलर हमारा चेंज हो गया। आप देखिए क्वेश्चन, उपधातु किसे कहते हैं। अभी आपने धातु देखा, अभी आपने फर्स्ट क्वेश्चन में ही धातु देखा था और अधातु भी देखा था आपने, तो उसी से सवाल है धातु जो उसी प्रकार से यह सवाल है। उपधातु क्या है, उपधातु किसे कहते हैं। तो देखिए उपधातु किसे कहेंगे, जिसमें धातु एवं अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं उसे उपधातु कहते हैं। आपको ध्यान रखना है जिसमें धातु का भी गुण हो और अधातु का भी गुण हो, अधातु का भी जिसमें गुण होगा और धातु का भी उसी को हम लोग कहेंगे क्या? उपधातु। आपको इस प्रकार से याद रखना है, धातु एवं अधातु के गुण को ही हम लोग उपधातु कहते हैं। तो चलिए, आप सभी को क्या क्वेश्चन समझ में आ गया तो आप सभी जल्दी से कमेंट में यस लिख दीजिए, फास्ट कीजिए आप सभी। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। आज से हमारा इसी प्रकार से लाइव क्लास चलेगा और हम आज से सब्जेक्टिव क्वेश्चन को ही करेंगे इसी प्रकार से। तो आप सभी हमेशा क्लास कीजिए साढ़े पाँच बजे, आपको सुबह में साढ़े पाँच बजे क्लास करना है, फिक्स रहता है क्लास होगा, तो आप सभी साढ़े पाँच बजे क्लास में ज़रूर जुड़ें। तो चलिए आज के लिए इतना ही, हम मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए आप तमाम दोस्तों को बाय।